राजस्थान के जो पॉपुलर वाले मिर्ची बड़े होते हैं ना, जोधपुर, बीकानेर, पाली, ये पॉपुलर होते हैं अपने मसाला के लिए। कचौड़ी समोसे से हट कर इनकी जो अंदर का लाल मसाला बनाया जाता है वो इनको बनाता है ख़ास। ख़ास तौर पे देखिए ये मसाला बनता है, इसका जो बैटर बनता है बेसन का, इस तरह बनाया जाता है कि ऑयल तो ये बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं करते। अब देखिए जो अंदर का mirchi vada का जो ये मसाला है वो इस तरीके से पतली सी मिर्ची में भरा जाता है, जिससे बनते हैं फूले मोटे मोटे मिर्ची बड़े और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिर्ची बड़े ये बनते हैं। इसके लिए मैंने ये लंबी वाली, देखिए लंबी वाली मिर्ची ली है डंठल समेत, और मिर्ची के बीच में लगाएंगे हम चीरा। बहुत हल्के हाथ से आपको चीरे को लगाना है कि मिर्ची के ऊपर सिर्फ स्लिट बनाना है। अब ये जो बीज आप देख रहे हो ना मिर्ची बड़े के अंदर, इसे आपको चम्मच का जो उल्टा हिस्सा होता है ना, उससे आपको स्क्रेप कर लेना है, सारा कुचर कुचर के निकाल लेना है। इस तरीके से मिर्ची को बिल्कुल अंदर से कर देना है आपको खोखला। अब आप देख रहे हो सारे बीज मैंने रिमूव कर दिए हैं मिर्ची बड़े के मिर्ची के लिए। अब मिर्ची जो है इसे हमने बिल्कुल अंदर से सारी मिर्चियों को क्लीन कर दिया है, सारे के सारे बीज निकाल दिए हैं, डंठल समेत आपको मिर्चियों को रखना है। अब इसे मैरिनेट कर देंगे लाल मिर्ची पाउडर से और थोड़े से नमक से। इससे जो मिर्ची है उनमें अच्छे से स्वाद आएगा, साथ ही में एक पूरा नींबू का रस भी इनमें निचोड़ देंगे। और जितना भी ये लाल मिर्ची पाउडर, नमक और नींबू का रस डाला है मिर्चियों में, हमने इसे मैरिनेट कर दिया है अच्छे से। अब मिर्चियाँ जो है इसे रख देंगे 15 से 20 मिनट मैरिनेट होने देंगे। 2 कप बेसन लेंगे, कोई से भी कंपनी का क्वालिटी का मोटा पतला आप बेसन ले सकते हैं। और ये जो बेसन है इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। नमक आपको मिलाने के बाद इसमें 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा आपको इसमें मिलाना है। मिक्स कर लेंगे नमक को, बेकिंग सोडे को, और पानी से बैटर बनाना है। टोटल 1 कप प्लस 1/4 कप पानी आपको लगेगा बैटर बनाने के लिए मिर्ची बड़े का। मैंने आपको पहले भी कोफ्ते की रेसिपी में बताया था कि बैटर जो होता है बाकी पकौड़ों के हिसाब से बिल्कुल अलग बनेगा मिर्ची बड़े का। ये देखिए थोड़ा सा थिक बैटर होता है, करीब 2 कप बेसन में 1 कप प्लस 1/4 कप पानी का मैंने इस्तेमाल करते हुए बहुत ज़्यादा फेंटते हुए इस बैटर को लगाया है। इस तरीके से आप बैटर बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी मिर्ची बड़े ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे। जितना अच्छा आप बेसन के बैटर को फेंटेंगे ना, उतना ही कम ऑयल मिर्ची बड़े एब्जॉर्ब करेंगे। देखिए बैटर जो है अच्छे से मैंने फेंट लिया है करीब 5 से 7 मिनट, और बहुत ही सॉफ्ट कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार है। इसको रख देंगे साइड में। अब 2 बड़े चम्मच साबुत धनिए के बीज लिए हैं मिक्सी के जार में, 2 बड़े चम्मच सौंफ लिया है, फेनल सीड्स, और 1 चम्मच काली मिर्ची ब्लैक पेपर।
एक मैंने 7 हरी वाली जो इलायची होती है ना, छोटी इलायची, वो भी इसमें डाली है। और 10 मैंने करीब आसपास लौंग के लिए हैं, क्लोव्स के। 1 चम्मच हम इसमें डालेंगे अजवाइन, कैरम सीड्स और 3 कश्मीरी लाल मिर्चियाँ। कश्मीरी लाल मिर्ची देखिए रिंकल वाली होती हैं, बहुत कम तीखी। 1 tablespoon dry fenugreek leaves के कसूरी मेथी, 2 बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर जिससे बहुत ही अच्छा लाल रंग आता है, और 1.5 चम्मच chaat masala जिसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। 2 बड़े चम्मच कचरी पाउडर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है राजस्थानी रेसिपीज़ में। कचरी पाउडर अमेज़ॉन पे इजीली मिल जाएगा, जो खीरा होता है ना, सूखी हुई खीरे का पाउडर होता है। 1 चम्मच मैंने ड्राई जिंजर पाउडर सौंट कर लिया है और आधी चम्मच हींग आसिफटीरा जो कि बहुत ज़रूरी है इस मसाले के अंदर, और अमचूर ड्राई मैंगो पाउडर आधी चम्मच इसमें हम डाल देंगे। 1 चम्मच मैंने इसमें डाला है नमक का स्वाद अनुसार, देख लीजिए आपको जितना नमक डालना होता है। और 2 चम्मच शक्कर के, चीनी के, मीठा बिल्कुल नहीं होगा लेकिन बहुत अच्छा टेस्ट आएगा मसालों का। और आधी चम्मच रेड फूड कलर, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, पर मैं बिल्कुल बाज़ार वालों की तरीके से रेसिपी बना रही हूँ। 1 चम्मच मैंने इसमें पुदीना पाउडर, मिंट लीफ को सुखा के 2 दिन आप पाउडर बना सकते हैं या माइक्रोवेव करके पाउडर बना सकते हैं 3 मिनट पुदीने की पत्तियों को। और आधा चम्मच सिट्रिक एसिड, नींबू का सत्त जिसे बोलते हैं, नींबू का फूल, टाटरी जिसे बोलते हैं, ईज़िली किरानों पे या अमेज़ॉन पे ये अवेलेबल है, ये भी हम डाल देंगे। इससे जो मसाला है ना पूरे दिन ख़राब नहीं होता। और 1/4 कप इसमें मैंने डाला है लहसुन का, जो कि बहुत ज़रूरी है अगर आप जोधपुरी स्पेशल mirchi vada बना रहे हैं तो। और 2 हरी मिर्चें इसमें डाल दी है मैंने। अब लहसुन और प्याज ऑप्शनल होता है, जो लोग अवॉइड करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। और 1/4 कप मैंने इसमें अनार के, देखिए फ्रेश अनार डाला है। अगर आपके पास सूखा अनारदाना है तो आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन फ्रेश अनार से एक तो रंग बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर अनार के जूस का बहुत अच्छा आएगा। बिल्कुल इसी तरीके से हलवाई लोग बनाते हैं। 3 बड़े चम्मच मोटी वाली सेव या जो भी नमकीन है ना आपके पास, लहसुनी सेव है या जो भी सेव है वो डाल दीजिए, या अगर सेव नहीं है तो बूंदी मैंने आपको बनाना सिखाया है अपने चैनल पे, आप बूंदी भी डाल सकते हैं, उसकी रेसिपी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी। अब ये सारे के सारे मसाले मिक्सी में अच्छे से पीस कर हम पाउडर बना लेंगे।
अब एक कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच ऑयल लेके जो मसाले का पेस्ट हमने बनाया ना, मिर्ची बड़े का स्पेशल मसाला पेस्ट, वो इसमें डाल के थोड़ी सी देर इसको भून लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिर्ची बड़े बनते हैं। ये स्पेशल मसाला है जोधपुरी मसाला मिर्ची बड़े बनाने का, जिसके लिए लाइन लगती है लोगों की। और इसे अगर आप घर में एक बार बना के नहीं देखेंगी तो एक बहुत अच्छी रेसिपी आप 100% मिस कर देंगे। और इसमें 2 प्याज फाइनली कटे हुए मैंने इसमें डाल दिए हैं। और जो लोग प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं वो स्किप कर सकते हैं, लेकिन यही ट्रेडिशनल तरीका है जोधपुरी मिर्ची बड़े बनाने का, और पाली में भी इसी तरीके से बनाए जाते हैं। जो लोग प्याज लहसुन नहीं खाते उनके लिए बिना प्याज लहसुन के मिर्ची बड़े भी बनते हैं। ये देखिए, प्याज और लहसुन डाल के अच्छे से मसाले को मैंने बनाया है। बहुत ही गज़ब मसाला बनता है, टेस्टी बनते हैं मिर्ची बड़े। और आपको मसाले को अच्छे से भून लेना है। प्याज आपको लगे कि थोड़ा सा नरम होने लगा है, ट्रांसलूसेंट होने लगा है, तो इसमें 5 उबले हुए आलू मैश करके आपको डाल देने हैं। उबले हुए आलू को अच्छे से पूरी गुठली निकाल के मैश करके आपको इसमें डाल के इसे तेज़ आंच पे मसाले को अच्छे से भूनना है। बिल्कुल इसी तरीके से ये मसाला बनता है मिर्ची बड़े का। मिर्ची बड़े अलग अलग तरीके से अलग अलग स्टेट्स में बनाए जाते हैं। ये लाल मसाले वाला मिर्ची बड़ा है। फिर कभी मैं आपको येलो मसाले वाला, मटर वाला मिर्ची बड़ा बनाना बताऊंगी। लेकिन ये जो लाल मसाला है ना, पूरे इंडिया में, वर्ल्ड में पॉपुलर है। इसे आप ज़रूर एक बार घर में ट्राई करिए। और ये बिल्कुल परफेक्ट टेस्ट आता है जो मिठाई की दुकानों पे मिर्ची बड़े का आता है। इस मसाले से वाकई में इसे बनाने के बाद जब आप खाएंगे तो आप भी तारीफ़ करेंगे, जिसे खिलाएंगे वो भी आपकी बहुत तारीफ़ करेगा। अब ये जो मसाला है ना, गरम गरम तो हम मिर्ची बड़े में नहीं भरेंगे। इसके लिए एक परात में ना आप मसालों को इस तरीके से निकाल के उसे फैला के अच्छे से ठंडा कर लीजिए। बिल्कुल जब मसाला ठंडा हो जाएगा ना, उसके बाद इसे मिर्ची में भर के हम मिर्चियाँ तलेंगे मिर्ची बड़े के लिए। और ये जो मसाला है इसे ठंडा हो चुका है, तो मैंने अब इस मसाले को इन मिर्चियों के अंदर भरना शुरू कर दिया है। देखिए, मिर्ची में आप जितना क्वांटिटी मसाले की भर सकते हैं ना, उतना भर लीजिए। मिर्ची को आपको थोड़ा सा हाथों से चौड़ा करना है और उसमें मसाला भर देना है। कई जगहों पर मिर्ची का जो मसाला होता है ना, इसे मिर्ची के ऊपर भी लपेट दिया जाता है, लेकिन मैं अंदर ही भर के बनाऊंगी। पतली वाली ये मिर्ची है, आप चाहें तो ऊपर भी कोटिंग कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कन्वीनियंट ऐसे होता है। देखिए, सारा का सारा मसाला जितना आपकी प्रेफरेंस हो उतना मसाला आप अंदर भर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम मसाला भर दीजिए। और हाँ, ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होगा। आप बना के देखिए, आप खुद कहेंगे कि ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं है। हालांकि नाम mirchi vada. आप देखिए, मैंने इसे बैटर में इस तरीके से कोट करना है। बहुत हल्के हाथों से आपको सारा का सारा बैटर मिर्चियों पे कोट कर देना है और डंठल से उठाते हुए जो एक्स्ट्रा बैटर है, देखिए 2-3 बार आप इसे घुमाते हुए मिर्ची को कोट कर दीजिए और डंठल से उठाते हुए गरम-गरम तेल में इसे डालना है। अब जब मिर्ची डाल रहे हो तो तेल का टेम्परेचर कर दीजिए थोड़ा सा कम और सारी की सारी मिर्चियाँ एक ही बार में तेल में डाल दीजिए, जिससे कि बार-बार तेल को गरम ना करना पड़े और तेल जले ना। तो इस तरीके से जितनी भी मिर्चियाँ हैं मैंने बनाई हैं वो सारी डाल दी। अगर कुछ बच जाए तो सेकंड लॉट में तल लूँगी। ये देखिए मिर्चियाँ जो है मीडियम फ्लेम पर फ्राई होती हैं और इस तरीके से ये ब्राउन हो गई हैं। आप चाहें तो इसे दोबारा से बना के रख लीजिए, मेहमान आए तो दोबारा से गरम-गरम तेल में आप इसे फ्राई कर सकते हैं। 2 बार भी लोग इसे फ्राई करके देते हैं। ये देखिए mirchi vada बिल्कुल तैयार है, परफेक्ट mirchi vada है। ऑयल तो ये जितना ऑयल अब्जॉर्ब करना चाहिए, अब ऑयल में तला है उतना ही करेगा, उससे ज़्यादा नहीं करेगा। गरम-गरम मिर्ची बड़े को काट कर सर्व कर सकते हैं चटनी के साथ। और चटनियाँ मैं ऑलरेडी सिखा चुकी हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगी। ये वाली चटनी का लिंक, खट्टी मीठी मिक्स चटनी है ये, और आप इसे घर